चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। कल हमने आपको associative property बताई थी और उसमें हम associative property में associative property में हमने एडिशन को कवर किया था, जिसमें हमने सीखा था कि अगर कोई तीन नंबर हैं और उनको हमने ऐड कर दिया तो इन दो को ऐड करके इसमें ऐड करो या फिर इन दो को ऐड करके इसमें ऐड करो। इसी को मैं इधर लिखूंगा A plus B plus C, इन दोनों को ऐड करके इसमें या फिर इन दोनों को ऐड करके इसमें, आंसर मेरा सेम आएगा। इसी को कहते हैं associative property of addition. In rational number, whole number सभी में इस तरह से काम चलता है। इसके बाद जो हमारी associative property है वो हमें सब्सट्रैक्शन में, मल्टीप्लिकेशन में और डिवीज़न में देखनी है। तो मैं आपको बताता हूँ एडिशन के बाद किसमें चलते हैं, सब्सट्रैक्शन में। सब्ट्रैक्शन, क्या सब्सट्रैक्शन में associative property होती है? देखो इसका मतलब क्या है कि ए माइनस का बी माइनस का सी। अब यहाँ पे आप Rational number मान लीजिए, sorry neutral number, natural number मान लीजिए, होल नंबर मान लीजिए, या इंटीजर या फिर रैशनल। Associative property इन सभी में काम करती है। एडिशन में तो काम करती है तीनों चारों के लिए, क्या सब्सट्रैक्शन में काम करती है? देखिए इसमें होता क्या है, A minus B minus C, अगर मैं इन दोनों को माइनस करके इसमें से माइनस करूं और या फिर A minus B minus C, इन दोनों को पहले माइनस करके फिर इसमें से इसको माइनस करूं तो आंसर मेरा डिफरेंट आता है, बराबर नहीं आता। तो हम कह सकते हैं कि subtraction is not associative in natural, whole, integer और Rational number में। इसका एग्जाम्पल ही बताऊंगा। इसके बाद आता है मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, sorry multiplication A B C तीन नंबर है, इनको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। ए बी सी, वही associative का मतलब क्या होता है कि पहले इन दो को मल्टीप्लाई करके फिर इससे करता हूँ, या फिर इन दो की मल्टीप्लाई करके फिर इससे करता हूँ। तो मल्टीप्लिकेटिव में भी क्या होता है, मेरा आंसर सेम आता है। तो हम बोल देते हैं कि multiplication is associative for natural, whole, integer and rational number, सभी के लिए होता है। फिर इसके बाद आता है डिवीजन।
नंबरों को तो हम चार फंडामेंटल ऑपरेशन में बांट सकते हैं, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। डिवीजन में भी सेम तीनों number A B C, A B C, इन दोनों में डिवाइड, फिर इन दोनों में भी डिवाइड, इन दोनों में डिवाइड और इन दोनों में डिवाइड। पहले मैं इन दो को डिवाइड करता हूँ, जो आंसर आएगा फिर सी से डिवाइड करूँगा। इन दोनों को डिवाइड करता हूँ, फिर जो आंसर आएगा उसको मैं इससे डिवाइड करता हूँ। तो डिवाइड करते वक्त भी मेरे आंसर बराबर नहीं आते, इसलिए हम कहते हैं सब्सट्रैक्शन और डिवीज़न में बराबर नहीं आ रहे। सब्सट्रैक्शन जब भी करेंगे नंबरों का, जब भी डिवीज़न करेंगे, associative property से चलने पे आंसर नहीं आता। तो हम कभी भी associative property नहीं लगाएंगे सब्सट्रैक्शन करते वक्त इन नंबरों का। बात ध्यान में आ गई? हाँ, बट मैं आपको इनके एग्जाम्पल तो ज़रूर बताऊंगा कि कैसे होता है। एडिशन तो हमने आपको बता दिया था, मल्टीप्लिकेशन शुरू करते हैं, फिर सब्सट्रैक्शन शुरू करेंगे और फिर डिवीजन बताएंगे। इस पेपर को हम बार बार बीच में चेक करते रहेंगे। अब हम पढ़ेंगे कि सब्सट्रैक्शन में क्यों नहीं होता। चलिए, सब्सट्रैक्शन में हमने बताने वाले थे कि ए बी सी इन तीनों को माइनस करो और ए बी सी तीनों को माइनस करो, ये नहीं बराबर आते इन दोनों को करने के बाद इसको और इन दोनों को करने के बाद इसको। कैसे चेक करते हैं? हम चेक करेंगे नेचुरल नंबर में, होल नंबर में, इंटीजर में और Rational number में। कोई नेचुरल नंबर लीजिए, चेक करना है ना इसको। आप कह रहे कि सब्सट्रैक्शन जो है not associative in any number, तो नेचुरल नंबर लेते हैं टू, थ्री और फोर, ठीक है, इनको माइनस करना है। और फिर नंबर दोबारा लेते हैं two minus three minus four. अब देखिए, पहले इन दोनों को माइनस करेंगे, फिर इस पे से माइनस करेंगे, इसमें इन दोनों को माइनस करेंगे, फिर देखते हैं बराबर आते हैं या नहीं। इसमें से ये क्या कितने बचे, माइनस का वन, और यहाँ पे कितना आया ये माइनस का फोर, कितना हो गया माइनस का फाइव। इसमें कितना आया, ये टू था, इसमें कितना बना माइनस का वन, और बाहर क्या माइनस, माइनस माइनस क्या बन गया प्लस। आंसर कितना है थ्री, यहाँ कितना आया फाइव। तो देखो ये इक्वल नहीं है। सब्सट्रैक्शन में associative property लगाने पे आंसर गड़बड़ आता है, तो हम इसको यूज़ नहीं करेंगे। होल नंबर ले लेते हैं, चलो जीरो ले लिया, थ्री ले लिया और एक फाइव, तीनों होल नंबर है।
फिर ज़ीरो थ्री फाइव माइनस करते हैं, पहले इन दोनों को, फिर इन दोनों को करके देखते हैं। चलिए चेक करते हैं, इसके हिसाब से लगा लिया मैंने, ये आएगा minus three minus five, minus minus plus का एट, आपका ये आंसर आ गया। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, माइनस का टू, और जब ये खुलेगा तो क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस का टू, ये तो अलग अलग आंसर आ रहे हैं, तो यस ये फिर बराबर नहीं हुए। तो नेचुरल नंबर में, होल नंबर में एसोसिएट प्रॉपर्टी सब्सट्रैक्शन माइनस करते हुए हम नहीं लगाएंगे, ठीक है। इंटीजर में चेक करते हैं, यहाँ देखिए माइनस का टू और माइनस का थ्री और माइनस का फोर, तीनों नंबर ले लिए माइनस के, फिर माइनस का टू और फिर माइनस का थ्री और फिर माइनस का फोर, माइनस करना है इनको। पहले मैं किसको करूँगा, इन दोनों को करूँगा, फिर इसमें करूँगा, फिर मैं पहले इसके बाद इस दोनों में करूँगा, सॉरी यहाँ माइनस का साइन है, फिर इसमें करूँगा। इन दोनों को सॉल्व करके क्या आएगा, माइनस का टू माइनस माइनस प्लस का थ्री, ये बन गया आपका माइनस का वन। फिर माइनस करूँगा माइनस फोर को, minus one minus minus plus four कितना आ गया, प्लस का थ्री, कि यहाँ भी ऐसे ही आएगा, इससे इधर वाले में चेक करते हैं, इन दोनों करेंगे पहले तो माइनस टू यहाँ लिख दो, माइनस का साइन, यहाँ पीछे माइनस है तो माइनस थ्री माइनस ज़्यादा नज़दीक हो गया, कोई बात नहीं, माइनस माइनस प्लस का फोर और ये कितना जाएगा आपका प्लस का one, minus minus two, minus two plus minus minus one, कितना आया, माइनस का थ्री आ गया। चेक कर लेते हैं, हम्म, तो एक बार प्लस का आ रहा है, एक बार माइनस का आ रहा, मतलब कुल मिलाकर के आंसर मेरा गलत आ गया। तो इंटीजर में भी हम सब्सट्रैक्शन यूज नहीं करेंगे। अब एक Rational number चेक कर लेते हैं और ये कंफर्म हो जाएगा कि subtraction is not associate for integer, rational number, whole number और रैशनल। चेक कर लेते हैं अभी। चलिए Rational number में चेक करते हैं, ठीक। जैसे एक Rational number ले लिया मैंने, माइनस थ्री बाई फोर, इसको माइनस करना है माइनस फाइव बाई सिक्स और फिर माइनस करना है वन बाई थ्री, ठीक है। ये मैंने नंबर रख लिए, तीन नंबर रैशनल है, इनको माइनस करना है। फिर मैं दोबारा से इसी सीक्वेंस में इसको लिखता हूँ, minus three by four minus minus five by six minus one by three.
पहले मैं इन दो को करता हूँ, फिर इसमें करता हूँ Associative property, फिर मैं इन दो को करता हूँ, फिर इसमें करूँगा, फिर चेक करूँगा कि ये बराबर आते हैं या नहीं। देखिए क्या बनेगा, minus three by four minus minus plus five by six, denominator same करेंगे, ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ट्वेंटी फोर से पहले ट्वेल्व आ जाएगा एलसीएम, फोर को ट्वेल्व बनाया, थ्री से मल्टीप्लाई किया होगा तो ऊपर भी करेंगे तो कितना आ गया नाइन, सिक्स को ट्वेल्व बनाया, टू से मल्टीप्लाई किया होगा, टू से ऊपर भी करेंगे आ जाएगा टेन, तो ये बन गया आपका minus one by sorry minus plus minus कर देते हैं, टेन में से गया वन, वन बाई ट्वेल्व, और यहाँ पे है माइनस का फिर वन बाई थ्री, तो फिर यहाँ एलसीएम लेंगे, फोर से करके ट्वेल्व बन गया, ये भी ट्वेल्व, अब ये कितना बन गया one by twelve minus four by twelve, ये आपका आ गया माइनस थ्री बाई ट्वेल्व, और माइनस थ्री बाई ट्वेल्व में से थ्री वन थ्री फोर, minus one by four आया इसको सॉल्व करके। अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे, फिर इसमें से माइनस करेंगे क्योंकि माइनस का साइन है, तो पहले इसको करते हैं माइनस वन बाई थ्री, दोनों का एलसीएम देखो इसको सिक्स बना सकते हैं, टू से मल्टीप्लाई, ऊपर भी टू से, minus five by six minus two by six, six common आ गया, माइनस माइनस सेवन हो गया, तो इसका सॉल्व करके तो ये आया। अब इसमें से माइनस करना है, माइनस का थ्री बाई फोर, तो माइनस का three by four minus minus plus seven by six, LCM आ गया आपका ट्वेल्व, तो इसे थ्री से मल्टीप्लाई किया होगा तो ये ट्वेल्व बना, इसको भी थ्री से करेंगे, फिर प्लस सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किया तभी ट्वेल्व बना होगा, ऊपर भी करना पड़ा होगा फोर्टीन, और इसमें से इसको माइनस करो तो कितना आएगा, फोर्टीन में से नाइन के तो बचे कितने, फाइव बाई ट्वेल्व, ये कटेगा नहीं, दोनों आंसर अलग अलग आ चुके हैं। तो Rational नंबर्स को भी जब हम माइनस कर रहे होते हैं तो इस तरह की Associative property नहीं लगाते, ये आपको क्लियर हो चुका होगा। ठीक है, अब हम चलते हैं मल्टीप्लिकेशन क्या associative होता है। मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, चलिए मल्टीप्लिकेशन मतलब A B C, A B C, इनको अगर मल्टीप्लाई associative property करते हैं तो ये लगती तो है, ये होती है। कैसे चेक करते हैं, इसमें तीनों में natural number, whole number, integer और, और सॉरी Rational number.
चलिए देखिए, तीन नेचुरल नंबर लेता हूँ, one two three, one two three, इन दोनों में चेक करेंगे क्या ये बराबर आते हैं या नहीं। कैसे मल्टीप्लाई करना है तीनों को, तीनों को मल्टीप्लाई में associative property लगा के करता हूँ, क्या बराबर आएगा? अगर बराबर आ गया तो हम कहेंगे multiplication is associate for all numbers. देखिए इन दो को मल्टीप्लाई करता हूँ पहले, फिर इसमें करूँगा, इन दो करूँगा, फिर इसमें करूँगा। टू वन जा टू मल्टीप्लाई थ्री कितना आ गया आपका सिक्स, थ्री टू जा सिक्स मल्टीप्लाई फिर वन में करा six, answer is right. Natural number multiplication is associative in natural number. Whole number check करते हैं, zero two three, zero two three, इनको मल्टीप्लाई करना है तो पहले associative में इन दोनों करते हैं, फिर इसमें करेंगे, इन दोनों करते हैं, फिर इसमें करेंगे। क्या ये चेक बराबर आते हैं? चेक करते हैं। टू जीरो ज़ा जीरो मल्टीप्लाई थ्री, फिर ज़ीरो आ गया, थ्री टू ज़ा सिक्स मल्टीप्लाई ज़ीरो, अब इसमें से करा ज़ीरो, यस बराबर आ गया। तो मल्टीप्लिकेशन होल नंबर में भी अप्लाई होता है associative property. इंटीजर में चेक करते हैं, minus two multiply minus one multiply two, तीनों इंटीजर नंबर है। दोबारा से लिखता हूँ, minus two minus one two, इन सबको मल्टीप्लाई करना है। तो associative property में क्या, इन दो को करता हूँ और इन दोनों करता हूँ पहले, minus minus plus two one जा टू मल्टीप्लाई टू, टू टू जा फोर, आंसर इज फोर। इसमें करते हैं तो कितना आएगा, माइनस का टू, फिर मल्टीप्लाई करेंगे माइनस के टू के साथ, माइनस माइनस प्लस फोर, जी हाँ बराबर है। तो multiplications is associative for any number. कौन सा नेचुरल नंबर चेक कर लिया, होल नंबर चेक कर लिया, इंटीजर भी चेक कर लिया। अब करते हैं Rational number को चेक। क्या Rational number भी मल्टीप्लिकेशन में associative property दिखाते हैं? जी हाँ दिखाते हैं। कैसे, देखिए ध्यान से देखिएगा। मैंने लिया सेवन अपॉन एट, एक Rational number है। दूसरा Rational number लिया मैंने सिक्सटीन अपॉन ट्वेंटी वन, ये भी ले लिया, और एक और Rational number लिया माइनस थ्री अपॉन सिक्सटीन। इन्हीं तीनों Rational number को मैं यहाँ भी लिख देता हूँ, seven upon eight multiply minus sixteen upon twenty one multiply minus three upon sixteen. Associative property में क्या होता है, पहले इन दोनों को करो, जो आएगा इसमें करो, फिर मैं इन दोनों को कर लेता हूँ पहले, सीक्वेंस बदल रहा हूँ ना मैं, हाँ, और फिर इसमें करूँगा। देखते हैं क्या ये बराबर आते हैं।
तो इसमें मैंने बताया था आपको मल्टीप्लाई कैसे होती है, ऊपर ऊपर नीचे नीचे। अगर उससे पहले कट रहे हैं तो काट दीजिए। सेवन ये काट देगा थ्री टाइम, ये काट देगा टू टाइम, बच गया कितना, माइनस टू बाई थ्री। फिर मल्टीप्लाई में ये आएगा माइनस थ्री बाई सिक्सटीन, ये कट रहा है इसको वन। अब ये आ गया माइनस का साइन यहाँ, minus minus plus two one जा टू, अपॉन में क्या है सिक्सटीन। इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा एट, जी हाँ वन बाई एट। इसको सॉल्व करके आ रहा है, इनको सॉल्व करके देखते हैं। तो सेवन बाई एट तो बाहर रख दो। देखिए सिक्सटीन से सिक्सटीन कट गया, थ्री से सेवन कट गया, यहाँ आएगा माइनस का वन, यहाँ आएगा माइनस का one, minus minus plus one one जा वन, और सेवन यहाँ वन था वन, ये इससे कट गया वन बाई एट। अरे वाह, ये तो बराबर आ गया। तो फिर हम समझ गए हैं कि मल्टीप्लिकेशन इज associative, मल्टीप्लिकेशन में associative property लगा सकते हैं। नेचुरल नंबर करना हो, होल नंबर करना हो, इंटीजर करना हो या Rational number करना हो, आप समझ चुके हैं। तो यही property जहाँ जहाँ यूज़ होगी, इसका मतलब आप यही कर रहे हो, और अगर जहाँ कर रहे हो तो ये ठीक है, ध्यान रहेगा। अब आ जाते हैं डिवीज़न में। डिवीज़न एसोसिएट नहीं होता, किसी भी नंबर में नहीं होता, बताते हैं अभी। अब था हमारा डिवीज़न। क्या डिवीज़न में भी associate property काम करती है? तो इसका जवाब है नहीं। ए बी सी और ए बी सी, अगर इनको डिवाइड करना हो, इनको तीन नंबर को, इन तीन नंबर को, अगर मैं इन दो को पहले करता हूँ फिर इससे डिवाइड करता हूँ, इन दोनों को डिवाइड करता हूँ फिर से डिवाइड करता हूँ, तो आंसर इज़ नेवर इक्वल। ठीक है, तो चलिए हम डायरेक्ट Rational number में चेक कर लेते हैं। ठीक, तो division is not associate for rational number and any number. ठीक है, चलिए Rational number का एग्जाम्पल लेते हैं और इसको आगे चलाते हैं। Five by twelve divided by minus fifteen by sixteen, फिर divided by minus ten by twenty seven. इन्हीं तीन नंबरों को मैं दोबारा लिखता हूँ। Five by twelve divide minus fifteen by sixteen और divided minus ten by twenty seven. अब मैं इन दोनों को पहले डिवाइड करूँगा, फिर जो आएगा इससे डिवाइड करूँगा। इसमें मैं इन दो को, तो ये दो थे, इनको पहले करूँगा, फिर इसके बाद इससे करूँगा। फिर चेक करते हैं क्या ये बराबर नहीं आते। अगर नहीं आएंगे तो हम सही कह रहे हैं कि ये ओके है फॉर Rational number या एनी नंबर। चलिए इसे करते हैं। तो ये आएगा आपका फाइव बाई ट्वेल्व मल्टीप्लाई बन जाएगा, ये जाएगा ऊपर इसका साइन ऊपर भेज दिया मैंने, इसको नीचे ले आया, कर सकते हैं ना ऊपर, ये नीचे आ रहा था मैंने ऊपर कर दिया। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, थ्री फिर ट्वेल्व थ्री जा ट्वेल्व फोर जा माइनस, तो माइनस का फोर बाई थ्री, तो इसको सॉल्व करके आया। अब डिवाइड बाय दिस है, देखो इसे क्या करते हैं, मल्टीप्लाई बनाएंगे इसे और ये पलट जाएगा, twenty seven by minus ten, four two four two जा माइनस का टू और फोर और टू फाइव जा माइनस से कट गया, और थ्री के टेबल में आता है ये, हाँ जी कितने ज़्यादा नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन। देखो यहाँ अंदर आ गया ऊपर minus eighteen upon minus five, minus से माइनस से cancel, eighteen upon five answer आया। इसको सॉल्व करते हैं, फिर इसमें डिवाइड करेंगे तो minus fifteen upon sixteen multiply बन गया ये, ये पलट जाएगा तो twenty seven upon minus ten, three से ये भी गया, सॉरी फाइव टू जा फाइव थ्री जा, और ये किससे जाएंगे थ्री से, थ्री नहीं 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 नहीं, नहीं जाएगा आपका, किससे जाएगा, ये तो जाएगा ही नहीं, तो क्या रहेगा, इसको ऐसे रख लो, ये बच गया आपका minus three upon sixteen multiply twenty seven by minus two, फिलहाल ये बचा हुआ है, तो इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर देते हैं। चलिए, या फिर इसको मैं इस तरह से करता हूँ, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, टू थ्री टू जा सिक्स सेवन एट, माइनस का माइनस का सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, ये कट चुका है, तो आ गया eighty one upon thirty two. Divide करना है इससे, तो इसे यहाँ लिखता हूँ फाइव बाई ट्वेल्व मल्टीप्लाई करेंगे, आ जाएगा thirty two by eighty one. क्या ये अब कट रहे हैं जी, ये कट सकते हैं किससे, देखिए फोर थ्री जा और फोर एट जा, अब कुछ कट रहा है नहीं, एट फाइव जा फोर्टी, और ये कितना आ गया, ये आ गया आपका आंसर थ्री एट है ट्वेंटी फोर, ये आया आपका जी आपका।